पुर्हानपुर में लगने वाली पटाखों की दुकान का SDM ने निरिक्षन किया है SDM दलबल के साथ में पुलिश अमले के साथ रेनु का इस्तित दश्वहरा मैदान पहुंचे यहां प्रतियक दुकानदार से लाइसेंस की कौपी मांगी और लाइसेंस की एक्सपारी डेट को भी देखा इसके साथ ही पटाखा बाजार में अधिकतर दुकानों पर आग बुझाने के संसाधन उपलब दिन नहीं मिले हैं जिस पर SDM ने सुरक्ष व्यवस्था को लेकर सख्त निर्देश दिये हैं दिवाली को लेकर जो आतिश बाजयों की दुकाने आपर सजाए गई है उसके सुरक्षा इस तर पर कितने मान दंड है और क्या वे सभी वैलिड है इसको देखने के लिए अजन लोगा है जाया गया है कि दो दुकानों की बीच में गैप रहे अच्छे से अच्छी और सारे सुरक्षा इंतजाम जो इनके वो पुकता रखे फार एक्टेंविशर है रेथ है पानी ये सब रहे ताकि अपनी सुरक्षा भी करें वह साथ में दूसरे आसपस की दुकान दारों की भी इस पे एक्सपारी डेट जिन पटाकूपर में ने लेखा उस पे एक्सपारी डेट दोज़र पट्रीज दोज़र चबविश तक की पाई गई है ये सुनिशित किया जाए कि किसी भी तरह कैसे फटाके एक्सपारी डेट की बिफूर वाले ना हो याने 2022-2023 की पहले की फट की फुल्गी नहीं बाद वाले ना हो याने 2022-2023 की फटाके फुल्गी नहीं हो बाद वाले ना है